दोस्तों ये खड़ी है आप लोगों के सामने brand new Honda S P one twenty five, जो कि इंडियन मार्केट में एक बहुत ज़्यादा पॉपुलर बाइक है एंड 125 सेगमेंट में दोस्तों इस बाइक को बहुत ज़्यादा जो है पसंद किया जाता है। सो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम इस बाइक का डिटेल रिव्यू करने वाले हैं, क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में आप इस बाइक को खरीद सकते हैं, सारी चीज़ें आपको मैं डिटेल में इस बाइक के बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूँ। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप Shine 125 के बारे में जानना चाहते हैं इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में। तो पहले आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा दोस्तों, इसमें आपको ना दो वेरिएंट मिलता है। अगर आप चाहें तो एक आप सिंगल मतलब नॉन डिस्क मॉडल ले सकते हैं, अगर आप चाहें तो डिस्क मॉडल ले सकते हैं, वो आप पे डिपेंड कर आप किस मॉडल के साथ में जा रहे हैं। डिस्क वाला मॉडल लेंगे, एक्स शोरूम प्राइस आएगा लगभग एक्स शोरूम प्राइस आएगा लगभग नाइन्टी वन थाउजेंड, इक्यानवे हज़ार रुपये के आसपास का एक्स शोरूम प्राइस आता है डिस्क वाला मॉडल। और अगर आप नॉन डिस्क मॉडल लेंगे तो वो आपको लगभग सत्तासी हज़ार रुपये, एटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलता है। तो दोस्तों जितना प्राइस डिफरेंस है उस प्राइस डिफरेंस के हिसाब से मुझे ये लगता है कि आपको जो है ना डिस्क वाले मॉडल के साथ में जाना चाहिए। डिस्क वाला model is much better than non disc model, क्योंकि दोस्तों जाहिर सी बात है जो डिस्क वाला मॉडल है आपको ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा अच्छी ब्रेकिंग देगा। ज़्यादा अच्छी ब्रेकिंग का मतलब होता है ज़्यादा अच्छा सेफ्टी, और सेफ्टी is first priority. तो इस बात का आप जो है ध्यान रखिएगा, ठीक। चलिए अब आते हैं दोस्तों इस बाइक के डिटेल रिव्यू में। डिटेल इसका रिव्यू कर लेंगे। आपने बाइक का लुक एंड डिज़ाइन तो देख ही लिया है, काफ़ी प्रीमियम काफ़ी अच्छी बाइक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ई ट्वेंटी की जो बैचिंग है वो भी इस बाइक में आपको मिल जाता है। चलिए अब तो आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक के हम फ्रंट प्रोफाइल में। सबसे पहले मैं की ऑन कर लिया, देख पा रहे हैं फ्रंट में आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे आपको इस पर जो है ना फुली एलईडी लाइट आपको इसमें देखने को मिलेगा, ठीक है। या दोस्तों एसपी में आपको फुली एलईडी लाइट मिलता है तो ये काफ़ी अच्छी बात है। लाइट की जो क्वालिटी वो भी आपको इस बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। कंपनी ने काफ़ी अच्छी जो लाइट है इसमें दिया हुआ है। वही दोस्तों आपको बता दूं इसके जो टर्न सिग्नल लैम्प है वो फिलहाल आपको एलईडी नहीं मिलेंगे, वो आपको बल्ब मिलते हैं। बट कंपनी अगर वो चीज़ भी एलईडी दे दी तो I think ये और ज़्यादा बेहतर हो सकती है। देखिए आपको ऐसा लगता है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक। बाकी दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ टर्न सिग्नल लाइट जो आपको यहाँ पे काफ़ी सुपर देखने को मिल जाते हैं। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के फ्रंट सस्पेंशन के बारे में। फ्रंट में दोस्तों इस बाइक में आपको जो सस्पेंशन आपको टेलीस्कोपिक देखने को मिलेंगे। हालांकि जो सस्पेंशन क्वालिटी दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा तगड़े मिलते हैं। फ्रंट में आपको एटी हंड्रेड अस्सी सौ का टायर साइज आपको मिल जाएगा। दोस्तों ब्रेकिंग में आपको बता दूं स्पेशल फीचर में इसमें आपको नॉर्मल सिंगल डिस्क आपको इसमें देखने को मिलता है। कंपनी ने सिंगल डिस्क दिया हुआ है, बट ये है कि इसकी जो ब्रेकिंग है ना वो आपको बहुत तगड़ी देखने को मिलेगी। कंपनी ने काफ़ी अच्छी जो ब्रेकिंग है इस बाइक में ऑफर किया हुआ है। वही दोस्तों जो प्लेट साइज़ है वो 240 है, दो सौ चालीस एम एम की जो डिस्क प्लेट है आपको दोस्तों इस बाइक में मिल जाती है। इंजन टाइप में दोस्तों इस बाइक में आपको होंडा की तरफ से आपको मैं बता दूं 124 सीसी का air cool four stroke S O S C single cylinder engine आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में दोस्तों, पावर एंड टॉर्क में भी ये बाइक बहुत अच्छी है। ये आपको मिनिमम जो है टेन पॉइंट सेवन का पी एस पावर जनरेट करती है एंड टेन पॉइंट नाइन के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। यानी कि जो पावर एंड टॉर्क है वो भी दोस्तों इस बाइक में आपको बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है, परफॉर्मेंस आपको बहुत अच्छी मिलेगी। कूलिंग सिस्टम में एयर कूलिंग इंजन है, फ्यूल सिस्टम में आपको इसमें एफ आई देखने को मिलता है जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा इस बाइक का जो बोर साइज़ है वो 50 एम एम है, स्ट्रोक साइज 63.1 mm के आसपास का हमें इस बाइक में मिल जाता है। साथ में आपको नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट जो क्लच है वो दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट क्लच है प्लस बट क्लच की जो क्वालिटी है वो भी आपको यहाँ पे बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। साथ में होंडा का इंजन है, इंजन क्वालिटी आपको यहाँ पे बहुत सुपर्ब देखने को मिलती है, क्योंकि आप जानते हैं दोस्तों होंडा एक जापानीज़ ब्रांड है। जापानीज़ ब्रांड होने की वजह से इंजन जो है इसका बहुत तगड़ा आपको मिल जाता है। ठीक, ये चीज़ आपको बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के माइलेज प्लस परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों आप लोगों को बताना चाहूँगा ये आप लोगों को आ, मतलब माइलेज मिनिमम जो है लगभग सिक्सटी साठ के आसपास का माइलेज आपको ऑफर कर देती है। जीरो टू हंड्रेड में इसको लगभग सात सेकंड लगते हैं। टॉप स्पीड आपको इसकी लगभग हंड्रेड यानी कि सौ किलोमीटर पर आवर के आसपास की आपको इसको में देखने को मिलेगी। तो यानी कि टॉप एंड परफॉर्मेंस आपको बहुत अच्छा मिल जाता है। फ्रंट में सस्पेंशन आप देख पा रहे हैं, सस्पेंशन मैंने आपको दिखाया है, सस्पेंशन क्वालिटी आपको इसकी बहुत तगड़ी देखने को मिलती है। ठीक, चलिए अब आते हैं रियर प्रोफाइल में। टेल लाइट में दोस्तों इसमें आपको नॉर्मल बल्ब देखने को मिलता है। टेल लाइट आपको बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिलेगी, काफ़ी अच्छी टेल लाइट है। यहाँ पे आपको जो सस्पेंशन है वो आपको ट्विन शॉक एब्जॉर्बर देखने को मिलेंगे। और आपको बता दूँ रियर में इसमें आपको एटी हंड्रेड अस्सी सौ का जो आसपास का जो टायर साइज है वो आपको बाइक में बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। रियर में आपको जो ड्रम ब्रेक है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सीट है जहाँ पे आपको एसपी की बैचिंग मिलती है। ठीक है, काफ़ी अच्छी बैचिंग यहाँ पे कंपनी ने दिया हुआ है। चलते हैं दोस्तों अब इसके स्पीडोमीटर की तरफ। सबसे पहले आप की देखेंगे, इस टाइप का की आपको बाइक में मिलता है। स्पीडोमीटर में दोस्तों इस बाइक में ना आपको फुली डिजिटल मीटर आपको इस पर देखने को मिलेगा। इसमें आपको जो फीचर है दोस्तों आपको काफ़ी सारे फीचर मिल जाएंगे। जैसे अगर मैं बताऊं तो इसमें दोस्तों आप लोगों को जो है ना स्पीडोमीटर है, ओडोमीटर है, क्लॉक है, फ्यूल गेज है, गियर इंडिकेटर है, सर्विस रिमाइंडर है, डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर भी आपको इसमें मिलेगा। दो स्विचेस हैं लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में, जिससे आप इसके स्पीडोमीटर को कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब फीचर वाइज भी दोस्तों ये जो बाइक है बहुत अच्छी निकल कर आ जाती है। फीचर में आपको इसमें कोई कमी नहीं मिला। Sister pass turn single F on, engine kill switch plus self switch आपको बाइक में मिलेगा। बात करें इसकी डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में दोस्तों इस बाइक की जो ओवरऑल लेंथ है वो लगभग two two zero two zero M M का है, overall width seven eight five M M का है, overall height double one zero three M M का है। साथ में दोस्तों आपको बता दूं इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको लगभग वन सिक्सटी एम एम के आसपास की देखने को मिलेगी। फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको ग्यारह लीटर के आसपास की देखने को मिल जाती है। सो ये था दोस्तों brand new Honda S P one twenty five new E twenty का डिटेल स्पेसिफिकेशन Review.
और दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा, अभी दीपावली चल रहा है तो जाहिर सी बात है दीपावली में आपको ऑफर भी देखने को मिलेगा। तो आप एक बार अपने नियरेस्ट शोरूम में विजिट कीजिए और आपको वहाँ पे काफ़ी सारे आकर्षक जो ऑफर है वो भी आपको मिलेंगे। तो भाई उसका लुत्फ़ उठाइए, नई वाली एसपी लीजिए। एसपी आपको कैसी लगती है आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। उम्मीद करता हूँ आपको एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगेगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।